अस्सलाम वालेकुम listeners, welcome back to my channel. आज आप सुनेंगे novel Deewane Season2 2 second last episode. आज का एपिसोड बहुत funny, बहुत इंटरेस्टिंग है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जरी किचन में क्या कर रही हो तुम? खाना बना रही हूँ। अजलान ने आसपास किचन की हालत देखी। उसने हर चीज़ अलग अलग बर्तन में काट कर रखी हुई थी। शायद वो आलू गोश्त बना रही थी। अब उसे थोड़ी बहुत कुकिंग करनी आ गई थी, लेकिन कुकिंग करते वक्त जो वो किचन की हालत करती थी, खुदा की पनाह। वो मुझे भी नज़र आ रहा है, लेकिन बना क्यों रही हो? खाने के लिए। मैंने क्या कहा था तुमसे? क्या? जरताशा, आपने कहा था कि मेरे आने तक इंग्लिश का सारा सिलेबस कर लेना, तो तो मैंने कर लिया है। झूठ बोल रही हो तुम। सच्ची मैंने सारा सिलेबस कर लिया। मैंने अभी तुमसे टेस्ट लेना है, तुम्हें कुछ भी नहीं आएगा। मैं झूठ नहीं बोल रही। मैं आपको अभी बता देती हूँ कि इंग्लिश में हमें पंद्रह मजमून करने हैं और चार नज़में और पाँच। तुम? आप ही ने कहा था कि सिलेबस याद कर लेना। अरे बहू, तुम किचन में क्या कर रही हो? सासू माँ? अजलान, सारा दिन की मैं इसके पीछे पड़ी हुई हूँ कि पढ़ लो पढ़ लो, और ये मैंने तुम्हें कहा था ना कि मैं बना लूँगी हंडिया। सासू माँ, बेटा अगर तुम्हें नहीं पढ़ना तो बता दो, ऐसे ही पैसे ज़ाया कर रही। अजलान के माथे पर सिलवटों का जाल बिछना शुरू हुआ था। अजलान, मैं दो मिनट के अंदर अपनी किताबें लेकर ऊपर पहुंचो। पर वो उसे घूरता सीढ़ियाँ चढ़ गया। अब उसकी सास थी और वो। हंडिया तो तुमने बना ही दी, रोटियां मैं बाहर से मंगवा लेती हूँ। आपने वादा खिलाफी करके अच्छा नहीं किया। मैंने कोई वादा नहीं किया था, लेकिन आपने कहा था आप अजलान को बोलेंगी। मैंने कहा था कि मैं सोचूंगी, लेकिन मुझे सोचने का वक्त ही नहीं मिला। असल में पार्लर में इतना रश था ना कि क्या बताऊं। क्या बातें हो रही हैं सास बहू में? अंकल, कुछ नहीं, अजलान ने डांटा है इसे। क्यों? सारा सारा दिन वो बोलता रहता है कि पढ़ लो पढ़ लो, और ये किचन में लगी है। आपने इसे रोका क्यों नहीं? अरे मैं सो गई थी, अभी अजलान की आवाज़ सुनकर उठी हूँ। ये तो गलत बात है बेटा, आपको पता है ना अजलान इस मामले में सख्त। जरताशा, ऊपर से अजलान की आवाज़ आई। अजी मेरी बात। कोई बात नहीं सुननी मुझे, मैं सच में पढ़ती ही रही हूँ। क्या पढ़ती रही हो तुम, सब पता है मुझे। हद होती है किसी चीज़ की। मैं ऑफिस से थका हारा आता हूँ और तुम। मैं आपके पाँव दबा दूँ? मैं मजाक के मूड में नहीं हूँ। मैं भी। मेरे चेंज करने तक अपने नोट्स खोल कर बैठो। वो उसे वार्न करता वॉशरूम में गया। शावर लेकर जब वो बाहर आया तो वो बेड से टेक लगाए फ़ोन में घुसी हुई थी। जरी ज, जी क्या कहा था मैंने तुम्हें? सिर्फ नोट्स खोल कर बैठने को कहा था आपने। देखिए मैंने खोल कर।
एक मिनट के लिए भी नहीं सोओगी आज तुम। लेकिन मैं नींद पूरी नहीं करूँगी तो सुबह कैसे? ये तुम्हारी गलती है, मैंने कहा था मेरे आने तक पढ़ लेना। इतना मुश्किल है, मैं कैसे पढ़ लेती? ज़री इंसान बन जाओ। मुझे भूख लगी है। पंद्रह मिनट में मुझे ये टॉपिक क्लियर चाहिए। पंद्रह मिनट में कैसे होगा? मैं पंद्रह मिनट में पंद्रह क्लाइंट हैंडल कर लेता हूँ, तुमसे एक मजमून नहीं याद होगा। हाँ हाँ, साफ साफ मुझे नालायक ही बोल दे। ज़री मेरे सर में और दर्द मत करो। क्या आपके सर में दर्द है? वो चीखी। जिस तरह तुम चीख रही हो यकीनन अब ये फट ही जाएगा। मैं अभी आपके लिए कॉफ़ी और खाना। वो बेड से उतरने लगी थी कि अजलान ने उसे कलाई से पकड़कर वापस बिठाया। तुम क्या चाहती हो? उसके दोनों बाजू उसकी कमर तक लगाए वो बड़े आराम से बोला। मेरा पढ़ने का दिल नहीं है। कोई नई बात बोलो। अजी इंग्लिश का ही पेपर है, मैं लिख। तुम्हें लंदन जाना है कि नहीं? अजलान आप मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं। यही समझ लो। अगर मैं पास हुई तो तो हम लंदन जाएंगे, अगर ना हुई तो तो मैं मिस टिक टिक के साथ जाऊंगा। अजलान, क्या अजलान? सेक्रेटरी है वो मेरी। आपकी सेक्रेटरी सिर्फ मैं हूँ। मेरी सेक्रेटरी इतनी नालायक नहीं हो सकती। अच्छा, पहले तो बीएससी भी ख़त्म नहीं हुई थी, तब भी सेक्रेटरी रख लिया था मुझे। तब क्यों रखा था? तब तो मजबूरी थी। कैसी मजबूरी? इतनी प्यारी लड़की को हाथ से कैसे जाने देता मैं? वो उसकी आवारा लटों को पीछे करता बोला। अब तुम पढ़ रही हो या मैं मिस टिक टिक? मैं पढ़ रही हूँ, और एक दफ़ा पेपर ख़त्म हो लेने दे, फिर बताऊंगी मैं आपको। वो अपने बाजू आज़ाद करवाती अब नोट्स में सर देकर बैठी। बस पास हो जाना, मेरी लाज रख लेना। इस बात का जवाब ज़रताशा ने नहीं दिया था। मैं किसी को झूठी उम्मीद नहीं दिला सकती। वो बड़बड़ाई। कल लास्ट पेपर है। हाँ, इसके बाद मैं सोच रहा हूँ इसे इंग्लिश कोर्स करवाऊँ। ईसा, रोशनी ने उसे कोहनी मारी। ये तो बहुत अच्छी बात है, हर चीज़ सीखनी चाहिए। रोशनी तो वैसे भी बहुत लायक बच्ची है, बहुत ज़्यादा। ईसा ने बहुत पर जोर दिया था। वैसे बाकी के पेपर्स कैसे हुए? रोशनी को अचानक ही खांसी का दौरा पड़ा। अरे क्या हो गया बीवी? कुछ नहीं, मैं ज़रा खाने की तैयारी। नहीं बेटा, आपका पेपर है, आप तैयारी करें। नहीं आंटी, मैं बना। बीवी नूरी है ना, वो सब देख लेगी। हाँ बेटा, ईसा ठीक कह रहा है, आपको पढ़ना चाहिए। ज, जी जी। वो बमुश्किल मुस्कुराती वहाँ से उठी। अपना मोबाइल उठाना वो नहीं भूली। बीवी अपना फ़ोन तो देती जाओ। ईसा की आवाज़ पर उसके कदम रुके। उसने गुस्से से मुट्ठियाँ भींची, जब्त से आंखें ज़ोर से बंद करके वापस खोली और चेहरे पर मुस्कुराहट सजाती उसकी तरफ मुड़ी, जो सारी की सारी बत्तीसी बाहर निकाले उसे ही देख रहा था। रोशनी का दिल तो किया एक मुक्का उसके दांतों पर दे मारे, पर सास के सामने अपनी इमेज भी तो बनानी थी।
मेरे फ़ोन की बैटरी ही ख़त्म हो गई है, मुझे ज़रूरी कॉल करनी थी। वो उससे फ़ोन पकड़ता सफ़ाई से झूठ बोल गया। रोशनी, ईसा तो हमेशा से कॉलेज में टॉप करता रहा है, अब आपकी बारी। इस दफ़ा खांसी ईसा को लगी थी, वो भी सख्त वाली। आप दोनों के ही गले ख़राब हैं शायद। सादिया बेगम उसे पानी देती बोली। अब कर लो कॉल, बाद में कर लूँगा, आप सुनाए। हूर को भी सरप्राइज़ देंगी। कैसा हुआ? एक घंटा तो मुझे पेपर पढ़ने में लग गया। कितना लंबा था? लंबा कहाँ था, एक ही शीट थी। जरताशा ने हूर को अच्छी तरह से देखा। अगले सफ़े पर भी कुछ लिखा था क्या? मतलब अगला सफ़ा भी था। हूर ने अपना सर पकड़ा। कोई बात नहीं, गम ना करो, तुम्हें कौन सा आता था वो भी। जरी, हाँ ना, मुझे भी नहीं आता था, फिर भी क्या पता मुझे आता होता। वैसे था क्या? ये तो अब मुझे भी नहीं याद। तुम लिख क्या रही थी इतने घंटों से? लिख कहाँ रही थी, कहानियाँ मार रही थी अपने से बनाकर। या अल्लाह, अगर मैं फेल हो गई तो हैदर मेरी चटनी बना देगा। तुम तो ऐसे कह रही हो जैसे पहली दफ़ा फेल होना है। शादी के बाद तो पहली दफ़ा ही फेल होना है ना। कोई नहीं, आहिस्ता आहिस्ता आदत हो जाएगी। तुम तो बोलोगी ही, ऐसे तुम लिख कर जो आई हो। हद है, मैंने कब लिखा? मैं तो इस उम्मीद पर बैठी रही कि वो एजल की बच्ची मुझे दिखाएगी। रोशनी की दुश्मन से तुम चीटिंग करती रही हो। मुसीबत में गधे को भी बाप बनाना पड़ता है यार। मुझे पहले ही पता था तुम दोनों बेवफाई करोगी मुझसे। बैठने दो पहले मुझे। जरताशा दीवार का सहारा लेती बाहर आकर बेंच पर बैठी। रोशनी उन्हें घूरती उनके पीछे थी। इतनी लेट क्यों आई हो तुम दोनों? तुम दोनों को इतना कैसे आता था? मुझे तो कह रही थी हमें कुछ नहीं आता। वो आते ही उन पर भड़की। क्या हो गया है, सांस तो लेने दो। कसम से यहाँ आकर सांस आ रहा है, अंदर तो ऐसे है जैसे ऑक्सीजन की कमी हो गई थी। हूर लंबे लंबे सांस लेती उनके साथ ही बैठी। एक तो खुद से बड़ी उसने चादर ली हुई थी जिसमें वो अपने वजूद को छुपाए गर्मी से बेहाल थी। तुम दोनों इतनी देर तक क्या कर रही थी? करना क्या है, नकल करने करना क्या है, नकल करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन हमारी कोशिश कामयाब नहीं हुई। टीचर ने पेपर ले लिया। शुक्र है। तुम शुक्र कर रही हो, मैंने आधा पेपर सिरे से छोड़ दिया। गले मिलो यार। रोशनी उसे जोर से गले रोशनी ने उसे जोर से गले लगाया। उसकी खुशी की इंतहा नहीं थी। पागल हो गई हो, मैंने भी आधा पेपर छोड़ा है। क्या? अब हूर खुशी से चीखी। फिर उन्होंने जरी की तरफ देखा जो नजरें फेर गई। अगर तुम पास हुई ना तो देखना। हद है, सारा दिन मैं इस उम्मीद में किचन में काम करती रही कि मेरी सास मेरे शौहर को बोलेगी कि क्या ज़रूरत इसे पढ़ाने की, और सारी रात मुझे अजलान के कहने पर पढ़ना पड़ा। और अब अगर मैंने पेपर में कुछ लिख दिया है तो तुम दोनों मेरे पीछे पड़ गई हो।
मैं आधे घंटे की यहाँ बैठी हूँ, तब से दुआ कर रही हूँ, जैसे टीचर ने मेरे से पेपर लिया तुम लोगों से भी ले ले। रोशनी ने बात तो कर दी थी, लेकिन अब जो दोनों से घूर रही थी ना, जिस तरीके से घूर रही थी, उसने नज़रों का जाविया ही बदल लिया। वैसे जिसे लगता है कि वो पास हो जाएगा, वो हाथ खड़ा करे। रोशनी मुस्कुराकर बोली और जवाब भी वैसा ही आया था। तीनों में से किसी ने भी हाथ खड़ा नहीं किया था। यार, इतना मुश्किल पर्चा कौन बनाता है? और नहीं तो क्या, हम जैसे स्टूडेंट्स के लिए अलग से पेपर बनना चाहिए। हाँ ना, और वो एजल की बच्ची लिखी जा रही थी, लिखी जा रही थी, और मैं बस अपनी शीट्स गिन रही थी। जितना वक्त शीट्स गिनने में लगाया इतना लिख लेती। लिखती क्या? क्यों, तुम्हें ईसा ने कुछ नहीं पढ़ाया? जितना मेरे दिमाग में बैठा था ना उतना लिखाई। फिर तो तुम पक्का फेल होगी। हाँ हाँ, तुम जब पास हो ही देख लेंगे। सास की बातों में आकर शौहर से बेइज्जत हो गई तुम, और बातें हमें सुना रही हो। तुम मेरे जख्मों पर नमक मत छिड़को। अच्छा यार, लड़ाई छोड़ो, दफा करो। खुशी की बात यह है कि पेपर ख़त्म हो गए। हूर ने उनकी हौसला अफजाई की। ये बात तो सही है, ये ज़रूरी नहीं कि पेपर कैसे हुए, पेपर हो गए ये ज़रूरी है। और उससे बड़ी खुशी की बात क्या हो सकती है? क्या हुआ, आप मुँह ठीक भी कर लो। हूर ने उन दोनों को हिलाया जिनके मुंह बने हुए थे। खाना खाने चले बाहर। हूरिया, ये क्या तरीका है? क्या हो गया है भाई? तुम तो चुप ही करो, तुमने भी इसे मना नहीं किया। हैदर, मैंने थोड़ा सा ही खाया था। थोड़ा सा भी क्यों खाया जब तुम्हें सख्ती से मना है फास्ट फूड? अम्मी ये देखें इसे। अम्मी ने देखा हुआ है मुझे। ये क्या शोर है भाई? अम्मा जी अपनी छड़ी के सहारे चलती कमरे से बाहर निकली। वो नवेरा बेगम की रिश्ते में खाला लगती थी। उनकी अपनी वालिदा तो इंतकाल कर गई थी, तो उन्होंने नवेरा बेगम को पाला था। वो ज़्यादातर गांव में ही रहती, कभी कभार ही शहर आती। अभी ज़री उन्हें देखती उनकी तरफ बढ़ी। नानू, अरे मेरा दम घुट गया, छोड़ो लड़की। नहीं दम घुटता आपका। वो ज़ोर से उनकी गाल चूमती बोली। हाय हाय लड़की। नानी शर्मा गई। इस दफ़ा इतनी देर बाद क्यों आई? तुम जो आकर थक गई हो अपनी माँ के साथ। अरे नानू, मैंने इस दफ़ा आना था, लेकिन अब आप आ गई हैं ना। बस बस। बहू तू खड़ी क्यों है? नानू वो बैठ जा, और तू जा लड़की भाभी के लिए शिकंजी बना कर ला। क्या तुझे क्या कम सुनाई देता है? ये शादी के बाद बहरी हो गई है। इतनी सफाई से नानी ने उसे बेइज्जत किया था कि वो सीधा किचन में चली गई। इतनी गर्मी है, पता नहीं क्या मुसीबत इस लड़की को जो बहू को कॉलेज भेज देता। नानू बस आज ही जाना था, अब छुट्टी। इसका मुंह क्यों बना हुआ है? आपकी बहू रानी बाहर से खाना खाकर आई है। हैदर तप कर बोला। तो क्या हो गया अगर एक वक्त का खा लिया बाहर से? वो हूर को साथ लेकर सोफे पर बैठी। नानू, यहाँ पहले ही कम लोग नहीं थे इसकी तरफदारी करने के लिए, जो अब आप भी। हैदर, तू इतना जलने कब से लग पड़ा? मैं जा रहा हूँ अपने कमरे में।
हैदर, हूर ने उसे पीछे से आवाज़ दी। जाने दो, तुम बैठो। पर नानू, अरे बैठ तू। जरी ले भी आ नींबू पानी। नानू नींबू नहीं है। मेरा पुत्र मैं गाँव से शॉपर भर कर लाई हूँ। तो कहाँ गए वो शॉपर भर नींबू? पूरी फ्रिज भरी पड़ी है जरी, जरा अपनी आँखें खोलो। नवेरा बेगम ने उसे आँखें खोलने का हुक्म दिया। उसकी आँखों के आगे चर्बी आ गई है, उसे कहाँ नजर आना है? नानू, क्या नानू, शादी हो गई, एक काम ढंग से नहीं करना आता। बेचारा मेरा अजलान। उनसे बेचारी मैं हूँ नानू, जो उनके साथ गुजारा कर रही। वो तपती आकर उनके साथ बैठी। जैसे मुझे तो पता ही नहीं है तेरा। नानू, आपको वैसे ही मैं अच्छी नहीं लगती। हाँ मुझे इल्ज़ाम दो, खुद ना अपनी हरकतें दुरुस्त करना। नवेरा जा, तू ही बना ला नींबू पानी बहू के लिए। नानू, सच सच बताए। वो उनके करीब होती राजदाराना लहजे में बोली, क्या नींबू पानी आपने खुद पीना है? और का तो बहाना है ना। इधर रुक, तुझे मैं बताती हूँ। जरी मैडम उठकर किचन की तरफ भागी। हूर, तेरा रंग पीला क्यों पड़ रहा? पता नहीं, शायद। वो अपनी बात मुकम्मल करने से पहले मुंह पर हाथ रखती कमरे की तरफ भागी। हैदर जो लैपटॉप में सर दिए बैठा था, उसे वॉशरूम की तरफ बढ़ता देखकर परेशानी में उठा। अरे देखो लड़की को क्या हुआ, किधर गई हूर? पता नहीं, मुंह पर हाथ रखकर अंदर चली गई। रास्ते में भी इसका दिल खराब हो रहा था। वो नींबू निचोड़ती बोली जब उसकी कमर में एक थप्पड़ पड़ा। अम्मी, क्या अम्मी, तुझे नहीं पता इसकी हालत का? मैंने क्या किया? तुझे ज़रूरत क्या थी उसे लेकर बाहर जाने की? पर अम्मी होर, मुझे पता है तुम्हारे ही पैर घर नहीं लगते, रोज़ तुम्हें बाहर का खाना खाना होता है। अम्मी, ठीक ही तो कह रही है तेरी माँ, बाहर के खाने खा खा कर ही तो तेरी ये हालत। मेरी हालत को क्या है नानू? वो तपती बोली। हूर से पहले की शादी हुई है तेरी, लेकिन अभी तक गोद खाली है, कुछ लिहाज करो। नानू, सही कह रही है अम्मा, ये बचपना छोड़ दो अब जरी। हद है आप दोनों से। मैं नहीं बना रही नींबू पानी, खुद बनाए। वो गुस्से से किचन छोड़कर बाहर बढ़ी तो सामने ही अजलान खड़ा था। उसकी आंखों में फौरन ही आंसू आए। इतनी सी बात थी लेकिन उसके दिल पर लगी थी। जरी, वो उसकी तरफ बढ़ा। इससे पहले वो कुछ कहता नानू की उस पर नजर पड़ी। अजलान पुत्र, वो झुकता उनकी तरफ बढ़ा, गले लगा नानी को। वो उसे मिलते ही रो पड़ी। मेरा शेर बच्चा। अजलान के हाथ मुंह चूमती वो थक नहीं रही थी। जरी जा पानी ला। अपनी प्यारी बेटी को बोले, मैं आपकी कुछ नहीं लगती। देखो कैसे जुबान चला रही है शौहर के सामने। हाँ तो अपने शौहर के सामने ही चला रही हूँ ना। जरी, अजलान ने उसे टोका। ये है ही पागल, तुम बैठो बेटा, मैं पानी लाती। ठीक है, आप तीनों हैं ही मेरे दुश्मन, मिलकर बैठे और मेरी बुराइयां करें। वो पैर पटकती वहां से निकल गई। इसका मीटर क्यों शॉर्ट है? इसका ठीक कब हुआ? नवेरा बेगम की बात पर वो बेसाख्ता हंसा था।
वो चौथी दफ़ा फिर बेसन पर झुकी। हैदर मुसलसल उसकी कमर थपक रहा था। कुल्ली करो। है, हैदर, कुछ नहीं हुआ, सही से कुल्ली करो एक बार। वो उसके माथे पर आए पसीने के कतरे साफ़ करता बोला, मुँह भी धो। ठीक हो अब? वो बस हाँ में सर हिला सकी, उसे लेकर वो वॉशरूम से बाहर आया। क्या हुआ हूर? होना क्या है, जो तुम खाना खिलाकर लाई हो उसी का नतीजा है। भाई, क्या तुम्हें बार बार बतानी पड़ेगी इसकी हालत जरी? हैदर इसे क्यों नाराज़? तुम तो चुप ही कर जाओ हूर। उसे इतने गुस्से में बोलता देख उसकी ज़ुबान खुद ब खुद ही बंद हो गई थी। ये तो बेवकूफ़ है, तुम तो समझदार हो जरी। भाई, हमने इतना कुछ, आज के बाद तुम्हारा घर से निकलना बंद और जरी रोशनी से तुम बिल्कुल नहीं मिलने वाली। भाई, हैदर, ठीक है, आप रखें अपनी ज़ौजा को अपने पास, आज के बाद मैं नहीं आने वाली इधर। जरी के गुस्से को मजीद हवा लगी, वो पैर पटकती दरवाजे तक गई। और तुम? दरवाजे के पास रुककर उसने हूर की तरफ़ इशारा किया। मुझे फ़ोन करने की भी ज़रूरत नहीं है। पर जरी, मैं आज ही तुम सबको ब्लॉक करने वाली हूँ। वो पैर पटकती दरवाज़ा धड़ाम से बंद करती बाहर चली गई। हैदर उस पर गुस्सा करने की चादर लेकर बाहर आओ, हम डॉक्टर के पास जा रहे हैं। हैदर यार, तुम्हें एहसास है कि तुम माँ बनने वाली हो। ये जो गंदे खाने तुम खा रही हो, इससे बच्चे का मैदा ख़राब हो सकता है। उसकी इतनी लंबी सोच पर तो होर सदके वारी ही गई थी। अब चलो। ठीक हूँ मैं अब, बस ज़रा सा दिल ख़राब हो गया था। ये ज़रा सा था। प्लीज़ हैदर, क्यों डांट रहे हो बहू को? पीछे हटो। ये तू अदरक का कहवा पी, सब ठीक हो जाना है। पर नानू इसे डॉक्टर, तू चुप करके बैठ, बाहर बहनोई के पास। नानू इसे डॉक्टर, बस पैसों का जिया है डॉक्टरों के पास जाना। अरे भाई, हमने भी बच्चे पैदा किए हैं। तेरा कोई अनोखा बच्चा आ रहा है दुनिया में? और ये औरतों की काम है, हम देख लेंगे। और आज के बाद पढ़ाई ख़त्म, घर संभालो लड़की, आगे बच्चा हो जाएगा, उसकी देखभाल किसने करनी है? वो उसे कहवा देती बोली, तू अभी तक यही खड़ा है? जा रहा हूँ नानू। एक नज़र उसे देखता वो अब बाहर आ गया था, जहाँ जरी अपने शौहर के साथ चिपक कर बैठी थी। उसके आते ही उसने मुँह दूसरी तरफ़ कर लिया। उसकी इस हरकत पर सभी मुस्कुरा दिए। और अजलान कैसे हो? कोई ज़रूरत नहीं है गले मिलने की। जरी उसकी कान में बड़बड़ाई, जो कि सबने सुना। अब उसका बाजू जरी की कैद में था। बेचारा उठता भी तो कैसे? अरे बहनोई जी गले नहीं लगाएँगे। जरी मेरा बाजू, आप मेरे शौहर हैं या इनके? तो तुम्हारा तो कोई ज़रूरत नहीं है इनसे मिलने की। वो तुम्हारा शौहर होने से पहले मेरा कज़न भी है। कोई कज़न नहीं है वो किसी के, वो सिर्फ़ जरताशा चौधरी के शौहर हैं। उसने और मजबूती से उसका बाजू पकड़ा। अजलान बेचारा सबके सामने ख्वामख्वाह शर्मिंदा हो रहा था। ठीक है भाई, नहीं मिलता मैं तुम्हारे शौहर को। अजलान, आज के बाद हम यहाँ नहीं आएँगे। क्यों? क्यों मतलब क्यों? जिस घर में आपकी बीवी की इज़्ज़त नहीं है, आप उस घर में आना पसंद करेंगे?
वो तो अजलान के घर में भी नहीं है। हैदर की ज़ुबान से गलत जुमला फिसला। मेरा मतलब है कि मेरे शौहर मेरी बहुत इज़्ज़त करते हैं। बहुत? हैदर ने बहुत पर ज़ोर दिया। वो मुसलसल मुस्कुरा रहा था और जरी को तब चढ़ती जा रही थी। चले अजलान घर। वो एकदम उठी। क्यों, घर क्या है? नानू भी बाहर आई। हूर अंदर ही लेट गई थी। सारा दिन बैठ बैठ कर उसकी कमर थक गई थी। मेरी सास और ससुर। देखा हुआ है तेरी सास को हमने भी। आप दोनों से अच्छी हैं वो। आज सूरज किधर से निकला है? नवेरा बेगम उसका जुमला सुनते बोली। मुझे तो लगता है आज सूरज निकला ही नहीं अम्मी। हैदर ने अपनी अम्मी की तायीद करते हुए कहा। अजलान भी बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट कंट्रोल किए बैठा था। तेरी असल सास ज़िंदा होती तो तुझे सब कुछ सिखाती। न माँ से कुछ सीखा है तुमने, और अब सास तो है ही तुम्हारे से भी दो पैर आगे। आप मेरी सास को क्यों ला रही हैं बीच में? चुप कर, आई बड़ी सास की वॉर्गन। नागिन है वो, मेरी बेटी का घर खा गई। एक जुमले ने माहौल को अजीब बना दिया। जरी ने अजलान के चेहरे के रंग बदलते देखे। अम्मा क्या बातें लेकर बैठ गई आप? छोड़े इसे। हाँ अपने मुँह का जायका ही ख़राब करना। वो तो वैसे भी ख़राब ही रहता है। पुत्र, तू ही कुछ अकल सिखा इस कम अकल को। मुझे क्या सिखाएँगे ये? देख कैसे कैंची की तरह ज़ुबान चलती है इसकी। आप मेरे ही शौहर को मेरे सामने, मेरे ही खिलाफ भड़का रही हैं। जरी आराम से बात। आप चुप करें अजलान। देखो, अब शौहर को भी चुप करवा रही है। मेरे शौहर हैं, मैं जो मर्ज़ी करूँ। नानी से उसकी शुरू से ही कम बनती थी। वजह थी सिर्फ़ और सिर्फ़ उसकी तेज़ ज़ुबान, जिस पर वो उसे टोकती और उसका गुस्सा सवा नेज़े पर पहुँच जाता। लेकिन ये भी उसे बहुत अच्छे से पता था कि नानी उससे प्यार भी बड़ा करती है, पर उनका जताने का अंदाज कुछ अलग था। अम्मा, आप ही चुप कर जाएँ, वो नहीं चुप होने वाली। कान खींचा कर इसके, वो अजलान के कान में बोली, जिस पर वो मुस्कुराया। सब सुनाई दे रहा है मुझे। ठीक है, चलो, आओ मेरे साथ किचन में। मैं खाना खा कर आई हूँ। तुम तो खाकर आई हो, तुम्हारा शौहर तो भूखा है ना। आपने लंच नहीं किया अजलान? अभी तो बड़ा मेरा शौहर मेरा शौहर कर रही थी और पता इतना भी नहीं। वो ऑफ़िस में लंच करते हैं हमेशा। आज क्यों नहीं किया? तुमने ही कहा था, आज अम्मी के घर लंच करेंगे। अजलान की बात पर सबका कहकहा उठा, सिवाय जरताशा के, क्योंकि उसे लंच का कहकर वो खुद लंच को भूल चुकी थी और बाहर से ही खाकर आ गई थी। वाह भाई, इसे कहकर खुद बाहर से खा आई। बाहर से खाकर आई है और हूर को भी खिलाकर लाई है, जबकि उसे सख्ती से मना है बाहर का खाना। अभी भी उसकी इतनी तबीयत खराब। हैदर को तो अपनी बीवी की पड़ गई थी।
इस लड़की का कुछ नहीं हो सकता। नानू ने कानों को हाथ लगाया। जरी आ भी जाओ, ये खाना लगाओ। अजलान उसके चेहरे की तरफ़ देख रहा था। वो बिल्कुल रोने वाली हो गई थी। शायद अब मज़ाक कोई और ही रुख ले रहा था, क्योंकि उसके बाद फिर जरी चुप कर गई थी और खाने के दौरान भी वो गायब ही रही। घर वापस जाते हुए भी उसने कोई बात नहीं की, क्योंकि उसका मूड बहुत ख़राब हो चुका था। पेपर कैसा हुआ? दरवाज़ा खोलते ही ईसा ने पूछा। हो गया। वो अपना बैग उसे पकड़ाती अंदर आई। हो तो गया, लेकिन हुआ कैसा? अच्छा ये तो तभी पता चलेगा जब रिज़ल्ट आएगा। ईसा ने उसका बैग सामने टेबल पर रखा। जब पता है तो बार बार क्यों पूछते हो? वो उकताए हुए चेहरे के साथ बोली। पास हो जाओगी ना? जब रिज़ल्ट आया देख लेना। तुम बताओ आया क्या था पेपर में? मुझे नहीं पता। कैसे नहीं पता तुम्हें? तुम पेपर देकर आई हो। ख़त्म हो गए पेपर्स। अब ये टॉपिक क्लोज कर दो नूडल्स। तुम बताओ मुझे। और इतनी लेट क्यों घर आई हो? वो पेपर ही लेट ख़त्म हुआ था। जहाँ से लंच करके आई हो, वहाँ का पास्ता काफ़ी अच्छा है। तुम्हें कैसे पता? स्ट्रीक देख ली थी मैंने। शिट यार, तुम्हें ऐड ही नहीं करना चाहिए था। अब सीधा सीधा बताओ क्या आया था पेपर में? क्या एक ही रट? वो कुछ बोलती बोलती रुकी। आपको तो पता है मेरा पेपर कैसा होता है, फिर क्यों टेंशन लेते हैं? तुम्हारे जैसी बीवी हो तो टेंशन बनती है बीवी। आप बताएँ कि क्या खाएँगे? ये तुम आप जनाब क्यों? कब से पूछ रही हूँ मैं? बता भी दे आज क्या बनाऊँ आपके लिए? गिरने से बचने के लिए ईसा ने कुर्सी का सहारा लिया। बीवी तुम ठीक तो हो? बाहर इतनी गर्मी से आई हूँ, पेपर लिख लिख कर मेरी उंगलियाँ दर्द कर रही हैं। तो बेटा आप थोड़ी देर सो जाती। अरे आंटी आप कब आई? मैं अभी ही उठी हूँ। सफ़र की थकान उतरी? मैं आपके लिए चाय बनाती। अरे नहीं बेटा आप आराम करें, अभी इतनी गर्मी में बाहर से आई हैं, ईसा बना देगा चाय। मामा? नहीं नहीं आंटी आप दोनों बैठे, मैं अभी लंच बनाने लगी। कितनी गलत बात है ईसा, वो बेचारी अभी आई है बाहर से। मामा मैं? आप तो अभी थोड़ी देर पहले उठे हैं। बेटा आप जाएँ, आराम करें, आज लंच मैं और ईसा बनाएँगे। लेकिन कोई लेकिन वेकिन नहीं। और आप साहबजादे, सादिया बेगम ने ईसा को कान से पकड़ा। चलें किचन में। पर मामा, उसने गुस्से से अपनी बीवी की तरफ़ देखा, जो मुस्कुराती उसे बाय बाय करती कमरे की तरफ़ बढ़ी। ज़रूर अल्लाह को मेरी कोई और अदा पसंद आई होगी, जो ऐसी नेक सास मिली है। मामा इतनी गर्मी है, नूरी बना देगी लंच। चुप करके प्याज काटें आप। बीवी तुम्हें अल्लाह पूछे। वो बेचारा अपने आँसू साफ़ करता बोला। पेपर कैसा हुआ? अजलान ने घड़ी उतारकर साइड टेबल पर रखी।
फेल ही होना है, फ़िक्र मत करे। ऐसे क्यों बोल रही हो? बदतमीज़ जो हूँ और नालायक भी, बल्कि दुनिया भर की बुराइयाँ हैं मुझमें। दुनिया में भी कुछ गलत होता है तो मेरी ही वजह से होता है। जरी, अजलान ने उसका हाथ पकड़कर उसे अपने पास बिठाया। किस बात का गुस्सा है बेगम? आप दूसरी शादी कर लें। अजलान पर यकदम हैरत के पहाड़ उतरे। एकदम से अब ये दूसरी शादी का ज़िक्र कहाँ से आ गया था? इस नेक पेशकश की वजह? बल्कि आप मिस टिक टिक से ही कर लें शादी। क्यों? मेरे पास मेरी इतनी प्यारी बीवी है, मैं क्यों करूँ शादी? बस करें, कोई प्यारी नहीं हूँ मैं, बल्कि फुअड़ हूँ। वो तो हो पर, देखा, मुँह से सच निकल गया ना? कहते हुए उसकी आँखें भर आईं। जरी, वो प्यार से उसका चेहरा थामते बोला, क्या हुआ? हूर माँ बन रही है। तो इसमें रोने वाली क्या बात है? मैं नहीं बन रही, मेरी शादी पहले हुई, पहले मुझे मामा बनना चाहिए था। सब बातें बनाते हैं, आज नानू ने भी मुझे इतनी सुनाई, सासू माँ भी कल। जरी, पागल हो गई हो तुम? वो उसे अपने साथ लगाता बोला, आप दूसरी शादी कर लें बस। यार, वो उसके बचपने पर हंस रहा था। दूसरी शादी करके क्या करूँगा? किसी अच्छी सी लड़की से करिएगा, जो आपको खाना बना कर दे, जो आपसे पहले उठ जाया करे, जो आपके कपड़े इस्त्री करे, उन्हें धोए। जब आप ऑफ़िस से आए तो दरवाजे पर ही पानी का ग्लास लेकर खड़ी हो, जिसको आपके सारे पसंदीदा खानों का पता हो, जो ज़ुबान दराज ना हो, मोटी ना हो, काली भी ना हो, आप जितनी प्यारी हो और वो माँ भी बन। वो सब कुछ बोलते बोलते आखिर में खुद ही रो पड़ी। अजलान जो इतने गौर से उसे सुन रहा था, उसे रोते देखकर बेचारे के रंग उड़े। वो उसके आँसू साफ करने लगा, जो बस दूसरी शादी के जिक्र पर इतना रो रही थी, और अगर वो ऐसा सोच लेता तो वो रो रो कर सैलाब ही ले आती। मैं अच्छी बीवी नहीं हूँ। नहीं, तुम अच्छी बीवी हो, मैं अच्छा शौहर नहीं हूँ। आप अच्छे शौहर हैं। क्या वाकई? उसने हाँ में सर हिलाया। अच्छी बीवी का अच्छा शौहर। मैं अच्छी बीवी होती तो अब तक हमारा भी बेबी होता। इसमें तुम्हारी क्या गलती है यार, जब अल्लाह ने देना होगा वो दे देगा। और तुम मेरी बीवी हो, नौकरानी नहीं। तुम्हें मेरे लिए खाना पकाने की, मेरे शूज़ साफ करने की या मेरे कपड़े धोने की ज़रूरत नहीं है। मैं अपने काम खुद कर सकता हूँ। लेकिन सब बीवियाँ अपने शौहरों के काम करती हैं। करती हैं पर तुम्हें ज़रूरत नहीं। सब मुझे बातें सुनाते हैं। तुम सबकी बातें सुनती क्यों हो? तुम सिर्फ मेरी बातें सुना करो। वो उसके बाल संवारता बोला। उसने अपना सर उसके कंधे से टिकाया। मैंने तो नहीं हूर को बोला कि वो ज़बरदस्ती बाहर का खाना खाए, वो हमें खुद बाहर लेकर गई थी। तो तुमने हैदर को क्यों नहीं बताया? वो फिर हूर को डांटते। और जो उसने तुम्हें डांटा? हूर तो बच गई ना। वैसे भी मैंने सोच लिया है। क्या? यही कि मैं अपने मायके वालों से नाराज़ हूँ।
चलो जी, और वो कब तक? आप हंस रहे हैं? मैं कब हंसा? अजलान ने दांत अंदर किए। अभी हंसे आप। नहीं तो आप भी उन जैसे हैं, मैं आपसे भी नाराज़ हूँ। अजलान को तो लेने के देने पड़ गए थे। वो मुंह फुलाकर दूसरी तरफ मुंह करके लेट गई। वैसे दूसरी शादी वाली ऑफर कब तक महदूद है? वो उसके कान में सरगोशी करता बोला, जिस पर वो फौरन उठी और कुशन उठाकर उसे मारा। ऐसा सोचना भी मत, अभी खुद ही तो आप बिल्कुल अच्छे शौहर नहीं हैं, इसीलिए तो मेरी दूसरी शादी। अजलान, अब क्या था, जरी जाने और उसके नन्हे मुन्ने मुक्के जो वो बेचारा खा रहा था। अरे मेरी बात तो सुनो। हैदर, मैं थक गई हूँ। अभी दो चक्कर लगाकर ही थक गई तुम। वो मेरा ड्रामा लगने वाला। ड्रामे से ज़्यादा वॉक ज़रूरी है, इसीलिए ड्रामे बंद करो और चलो। ओ जैक साहब, तुम भी तेज़ कदम चलो। वो तीनों लॉन में ही वॉक कर रहे थे जब दरवाजे की घंटी बजी। इस वक्त कौन आ गया? तुम यही रुको, मैं देखता हूँ। कौन है हैदर? वो अभी आगे कुछ बोलती कि रोशनी अंदर आई। तू? मैं नहीं, ये। वो पीछे हटी तो उसे सादिया बेगम नजर आई। मामा, हैदर बेटा, अब कुछ दिनों के लिए हूर को हमारे पास भेज दो। ये हुआ था धमाका, और धमाका किया भी तो किसने था? हैदर की सास ने। उसका तो अभी से सांस लेना मुश्किल हो गया था। ऐसा नहीं था कि वो हूर के बगैर रह नहीं सकता था, हूर उसके बगैर नहीं रह सकती थी। और अगर हूर पास ना हो तो वो बेड से उठने की भी जहमत ना करे, और खाना भी वो रोज़ ही बाहर का खाएगी। फिर और बाहर का खाना खाने से होने वाले बच्चे का मैदा ख़राब हो सकता है। आप बिल्कुल फ़िक्र ना करें, आपकी ज़ौजा का मुकम्मल तरीके से ख्याल रखा जाएगा। हाँ, हम सब हैं वहाँ पर। क्यों हूर? जैसा हैदर बोले। हैदर बेचारा बोलने वाला ही कहाँ रहा था। अरे इसने क्या कहना है, तुम जाओ, तुम्हारी माँ परदेश से आई है, ये तो इधर ही है। अम्मा जी ने जैसे बात ही ख़त्म कर दी। नानू ठीक कह रही हैं। वो बस इतना ही कह सका। लगता है हैदर भाई तुम्हारे बगैर बिल्कुल नहीं रह सकते। रोशनी ने हूर के कान में सरगोशी की। हैरत तो मुझे भी हो रही है, वो मुस्कुराती बोली। इसकी जगह मेरा शौहर होता तो वो ढोल बजाता कि शुक्र है कुछ दिनों की आज़ादी तो मिली। हुरिया, कुछ ज़रूरी सामान पैक कर लो अपना, फिर। हाँ बहू जाओ, रात भी काफ़ी हो गई है, मैं खाना लगवाती। नहीं नहीं, खाने का तकल्लुफ़ करने की कोई ज़रूरत नहीं, हम डिनर करके ही निकले हैं। देखा, ऐसे होते हैं शौहर, वो खुद पैकिंग करने गए हैं हूर की उसके साथ। बीवी, तुमने जाना है मायके तो मैं भी कहीं नहीं जा रही मैं। इधर आओ लड़की। अम्मा जी ने अब रोशनी को अपने पास बिठाया। जरी की दोस्त हो? जी, माशाअल्लाह, अब तुम्हारी बारी है।
किस चीज़ की? अरे भाई, खुशखबरी सुनाने की। ईसा को अचानक ही खांसी हुई। अरे पानी दो लड़के को। नहीं नहीं, मैं ठीक हूँ। रोशनी ने गुस्से से उसे घूरा। डॉक्टर के पास गई हो, कोई मसला तो नहीं? अम्मा कैसी बातें कर रही हैं आप? नवेरा बेगम ने उन्हें रोका। काम की ही बातें कर रही हूँ, बच्चे जितनी जल्दी हो जाए अच्छा है। अब जरी को ही देख लो। तुम दोनों आना हमारे गांव, मैं बाबा जी से तावीज़ लेकर दूंगी और वो पानी भी दम करके देते हैं, वो पीना। अगर तावीज़ों से बच्चे होते तो कोई भी बे औलाद ना होता। तुम बच्चों को क्या पता है इन बातों का, वो बड़े पहुंचे हुए बाबा हैं। के टू तक? क्या? ईसा? सादिया बेगम ने ईसा को इशारे से चुप रहने का कहा। और एक दफ़ा डॉक्टर को भी दिखा लो। ज, जी नानू, ये जो बाहर से खाने खाकर आती हो ना, इससे भी बड़े मसले बन जाते हैं। रोशनी इधर आना ज़रा किचन में। नवेरा बेगम की आवाज़ उस वक्त उसे किसी नेमत से कम नहीं लगी। वो भागती किचन की तरफ गई। वैसे नानू, मुझे ना क्रिकेट टीम बनानी है। है क्रिकेट टीम? वो ज़रा उनके करीब होकर बैठा। बारह बच्चे चाहिए मुझे। हाय अल्लाह, बारह बच्चे? हाँ ना, आपके घर की क्रिकेट टीम हो जाएगी। अरे खुदा को खौफ करो, बच्ची मारनी है क्या? नानू की बात पर वो बमुश्किल अपनी हंसी रोक कर बैठा। वो पूछना ये था कि हर दफ़ा बाबा जी से तावीज़ लेना पड़ेगा या एक ही बार में बारह बच्चे। ईसा? रोशनी की आमद पर वो चुप हुआ। पुत्र तुझे तो अल्लाह बचाए, तेरा शौहर तो बारह बच्चे चाहता। चाय का कप उसके हाथों से गिरते गिरते बचा। संभाल कर रोशनी, अभी तुमने क्रिकेट। रोशनी ने उसकी बात मुकम्मल होने से पहले अपने पाँव जोर से उसके पाँव पर रखे। एड़ी वाले जूते का दबाव बढ़ता ही जा रहा था। आह, क्या हुआ ईसा? वो रोशनी उसके पाँव से जूता हटाती अब सादिया बेगम को चाय देने लगी थी। क्या हुआ? कुछ नहीं, शायद कोई चूहा था। चूहा कहाँ से आ गया? पता नहीं, कोई जहरीला चूहा था या कोई कीड़ा। ईसा आप ठीक तो है ना? दिखाओ पाँव। वो फिक्रमंदी का ड्रामा करती उसे जहर लगी। हैदर क्यों मुंह बनाया हुआ है अब? मैंने कब बनाया? मैं अंधी नहीं हूँ। ठीक है मेरा मुंह। वो तो ठीक ही है, लेकिन मूड तो ख़राब है ना। वैसे मुझे नहीं पता था मेरे जाने से आप इतना उदास हो जाएंगे। वो बड़ी अदा से बोलती उसके करीब आई। होर जी, तुम्हारे जाने से उदास नहीं हूँ मैं। ये गई भैंस पानी में। तुम जा रही हो शौक से जाओ, लेकिन अगर मुझे पता चला कि तुमने कहीं बाहर से खाना खाया है या तुम वॉक पर नहीं गई हो या ये कि तुमने खाना वक्त पर नहीं खाया, तो फिर मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हैदर? क्या हैदर, आज बाहर का खाना खाकर आई हो तो हालत देखी अपनी। आप मेरे जाने पर उदास नहीं हैं? नहीं, बल्कि मुझे तो ये फिक्र खाई जा रही है कि उधर तुम्हें कोई रोकने टोकने वाला नहीं। हैदर, वो बेयकीनी से बोली। लास्ट वार्निंग है मेरी बेगम, इसके बाद मैं प्यार से बिल्कुल नहीं समझाऊंगा तुम्हें।
मैं वापस आई ना तो कहना तुम। उसने गुस्से से अपना बैग उठाया तो वो उसके सामने आया। हटो रास्ते से। मिलोगी भी नहीं? बिल्कुल नहीं। वो दूसरी तरफ़ से होकर निकलने लगी, लेकिन वो उस तरफ़ भी उसका रास्ता रोककर खड़ा हो गया। घर से नाराज़ होकर नहीं निकलते। मुझे तुमसे कोई और लेक्चर नहीं सुनना। यार तुम्हारे भले की ही बातें करता हूँ। रास्ता छोड़ो। अच्छा बताओ, वापस कब आओगी? कभी भी नहीं। ऐसा जुल्म तो मत करना बेगम। वो उसे ज़बरदस्ती अपने साथ लगाता बोला। बस उसके गले लगने की देर थी कि हुरिया के रुके आँसू बह निकले। नहीं दिल कर रहा तो क्यों जा रही हो? मेरे बगैर तो एक दिन भी नहीं रह सकती तुम। वो शौकी से उसके आँसू साफ़ करता बोला, मैं इसलिए नहीं रो रही। फिर क्यों रो रही हो? तुम्हें सिर्फ़ हर वक्त अपने बच्चे की फ़िक्र होती है, बच्चे की माँ की नहीं। अभी भी तुम इसलिए उदास नहीं हो कि मैं जा रही हूँ, बल्कि कितना सोचती हो तुम और हमेशा गलत सोचती हो। पीछे हटो, जाना है मुझे। वो अपना हाथ उसके सीने पर रखती बोली, लेकिन वो वही हाथ पकड़ता वापस खुद से लगा गया। अगर बच्चे को कोई भी तकलीफ़ हुई तो दर्द तो तुम्हें ही होगा ना। अभी यहाँ उल्टियाँ तुम कर रही थी या बच्चा? मैं तो ज़्यादा तकलीफ़ तो तुम्हें हो रही थी ना। यही मैं नहीं चाहता। वो बड़े आराम से उसे समझा रहा था। मैं नहीं चाहता कि तुम्हें कोई भी तकलीफ़ हो। ये हमारा बच्चा है, लेकिन तकलीफ़ सिर्फ़ तुम बर्दाश्त करोगी। मेरे भी तो कुछ फ़राइज़ है ना, इसीलिए मैं नहीं चाहता कि तुम बीमार हो, तुम्हें कोई दर्द हो, इसीलिए तो मैं रोकता हूँ। इसलिए अब ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। मेरे बच्चे का दिमाग ख़राब कर रही हो तुम। हैदर यार, वो फिर भी बच्चे की बात करने से बाज नहीं आया था। जल्दी वापस आना। अभी जा तो लेने दो। वो बैग पकड़ता उसके पीछे बाहर आया। वैसे आंटी को हम इधर ही रख लें तो? हूर ने उसे घूरा तो वो चुप हो गया। मेरे जैक का ख्याल रखना, बल्कि मैं उसे साथ, कोई ज़रूरत नहीं है कुत्ते के बच्चे को अपने साथ रखने की। अरे ये भी भला कोई बात हुई? मैं भी यही कहता हूँ नानू, पर मेरी कोई सुने तब ना। हूर तुम फ़िक्र नहीं करो, हम सब हैं जैक के पास। वो सबको मिलती उनके साथ चली गई और वो अभी तक दरवाजे के पास ही खड़ा था। बेटा जी अंदर आने का इरादा है या नहीं? आ गए अम्मी। अभी से उदास हो गए, अभी तो वो निकली है। क्या करूँ, उसकी चरचर की आदत जो हो गई है। अरे इस कुत्ते के बच्चे को निकालो। लगता है जैक फिर नानू के कमरे में चला गया। वो दोनों हँसते अंदर भागे। पता नहीं ये जैक को नानू का कमरा इतना पसंद क्यों आ गया था। वो जितना उससे चढ़ती थी, वो उतना ही उन पर चढ़ता था। अरे मुझे इस वक्त गुस्ल करना पड़ेगा अब। पीछे हटाओ इसे। नानू वो प्यार कर रहा है आपसे। हाँ हाँ इंसान तो मर गए हैं, अब ये कुत्ता ही रह गया है मुझसे प्यार करने के लिए।
सासू माँ सासू माँ, बीजान सासू माँ को देखा? बेटा वो तो अभी उठी ही नहीं। चलो जी, बहू रानी उठ गई और सास अभी तक लंबी तान कर सो रही हैं। अजलान कब गए ऑफ़िस? वो आज जल्दी ही निकल गए थे, कह रहे थे कोई मीटिंग है। नाश्ता किया उन्होंने? नहीं, वो जल्दी में थे। आप उनके लिए लंच बना दें, मैं ऑफ़िस देने जाऊँगी। अभी मैं ज़रा सासू माँ को देख लूँ। बी जान मुस्कुराती किचन में चली गई और वो सासू माँ के कमरे में, जहाँ वो उसकी चीखों पुकार से तंग होती उठकर बैठी। क्या है? क्यों तूफ़ान मचाया हुआ है? तूफ़ान तो अभी आएगा सासू माँ। चले आए बाहर, नाश्ता करते हैं। मैं खुद कर लूँगी। बहू के होते हुए अकेले नाश्ता करेंगी आप? बहू ने तो जैसे मुझे बना कर देना है ना नाश्ता। बहू को बनाना आता तो आपको क्यों उठाती? मैं तुम्हें बिल्कुल भी नाश्ता बनाकर। बाबा, आप नहीं गए ऑफ़िस? फरहान वो? हाँ बस तबीयत ज़रा ख़राब थी, बाहर लॉन में चक्कर लगाता रहा था। नाश्ता कर लिया आपने? तुम सो रही हो, तुम्हें क्या फ़िक्र? अरे नहीं नहीं बाबा, आंटी अभी मुझे यही कह रही थी कि अपने बाबा को देखो, मैं नाश्ता बनाती हूँ। जितनी इसे मेरी फ़िक्र है, बहुत अच्छे से पता है मुझे। आप ही ना बाबा, कैसी बातें लेकर बैठ गए। आइए, आप हम बाहर बैठते हैं। सासू माँ, मेरे लिए दो पराठे बनाइएगा। वो उनके कान में बोली तो वो और तपी। अब क्या था, वो दोनों डाइनिंग टेबल पर बैठे बातें कर रहे थे और सासू माँ बेचारी गर्मी में किचन में लगी पराठे बना रही थी। बीजान के लिए भी पराठा बना दीजिएगा। हाँ हाँ क्यों नहीं, बाहर चौकीदार के लिए भी बना देती हूँ, साथ हमसाइयों के लिए भी बना देती हूँ। मुफ़्त की नौकरानी जो मिल गई है। वो बड़बड़ाती बोली। सासू माँ, मेरी मदद की ज़रूरत हुई तो मुझे बुलाने की बिल्कुल जहमत ना कीजिएगा, क्योंकि मैं नहीं आऊँगी। वो किचन में बर्तन रखने आई तो बोली, आ लेने दो अजलान को, तुम्हारे पर कटवाती हूँ। वो रोटी तवे पर डालते बोली, फ़िलहाल तो मैं खुद जा रही हूँ उनके पास, मुझे ही बता दीजिए मेरी क्या शिकायत लगानी है, मैं आपकी तरफ़ से कह दूँगी। वो बी जान से लंच बॉक्स पकड़ती बोली, चाय ले आओ भाई। बी जान आप नाश्ता कर लें, सासू माँ दे आती हैं चाय बाहर। सासू माँ ने ज़ोर से कप टेबल पर रखा। बेगम जी मैं दे, चुप करके नाश्ता करो तुम। वो गुस्से से बस चीखी नहीं थी। ओके बाबा, मैं ज़रा अजलान को लंच दे आऊँ। उन्होंने नाश्ता नहीं किया ना? एक तुम हो और एक मेरी बीवी है। हाँ हाँ कर ले बुराइयाँ मेरी बहू के साथ, पूरे घर को खाना बनाकर खिलाती हूँ, अभी भी मैं ही बुरी हूँ। तुम जाओ बेटा। बीजान, सासू माँ को लाल शरबत पिलाएँ। वो फिर भी बाज नहीं आई थी।
मिस टिक टिक, कैसी हैं आप? मुबारक हो बहुत बहुत शादी की। शादी? वो बमुश्किल मुस्कुराती बोली। वैसे किसकी किस्मत फूटी है? जरताशा का मजाक उसे बिल्कुल पसंद नहीं आया था। अरे मेरा मतलब है कौन है वो खुशनसीब? अरे मेरी शादी हुई है। क्या तुम्हारी शादी हुई है मिस टिक टिक से? अस्तगफिरुल्लाह। अली ने कानों को हाथ लगाया। आपको ज़रूर कोई गलत फहमी हुई होगी, मेरी शादी नहीं हुई, अली की शादी हुई है। आप कब तक करेंगी? मेरा मतलब है उम्र का तकाजा है ना, अब तक तो शादी। जरताशा, अजी, वो आपके लिए मैं लंच लाई थी। अली, शादी बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक, लेकिन आप थोड़ी लेट हो गई, अब तो मेरा एक बेटा भी है। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या स्पीड है। अली तुम जाकर प्रिंटर देखो, वो चल नहीं रहा। अली के जाने के बाद मिस टिक टिक ने उसे अच्छे से घूरा। आप कब तक खुशखबरी सुना रही हैं जरताशा मैडम? अभी हमने इसके बारे में सोचा नहीं, और अगर सोचेंगे भी तो आपको नहीं बताएंगे। जरी, अजलान ने उसे घूरा। नजरे बद से बड़ा ही डर लगता है मुझे। जरताशा, फिर मुलाकात होगी मिस टिक टिक। अब वो भागती अंदर आई जहां अजलान गुस्से में खड़ा उसे घूर रहा था। अस्सलाम वालेकुम, क्या कर रही थी तुम वहां पर? पहले सलाम का जवाब देता है बंदा। वो लंच बॉक्स टेबल पर रखती, जाकर उसकी सीट पर बैठी। अरे आप खड़े क्यों हैं, बैठिए ना। ये मेरा ऑफिस है, वो जैसे उसे बता रहा था। हाँ हाँ, अपना ही ऑफिस समझे। जरी काम बताओ, मेरी मीटिंग्स हैं अभी बहुत सारी। क्या मैं बस यहाँ काम के लिए आती हूँ? हाँ, मैं आपके लिए लंच नहीं, मैं लंच पहले भी यहीं से खाता हूँ। अब काम बताओ, मुझे शॉपिंग पर जाना है। अच्छा मजाक था। आपने कहा था पेपर्स के बाद चलेंगे। वो उठकर उसके पास आई। मुझे ऐसी कोई बात याद नहीं। आप अपनी बात से मुकर रहे हैं। मैंने ऐसी कोई कमिटमेंट नहीं की। अब जल्दी से जाओ यहाँ से। अजलान, तुम जा रही हो या मैं मिस टिक टिक को बोलूं तुम्हें दरवाजे तक छोड़ कर आए? शर्म नहीं आएगी आपको मुझे ऑफिस से बाहर निकालने में? बिल्कुल भी नहीं। आप मेरे से बिल्कुल प्यार नहीं करते। वो उसकी बात का जवाब देता कि मिस टिक टिक अंदर आई। सर, क्लाइंट आपका इंतज़ार कर रहे हैं। आ रहा हूँ मैं, लेकिन लंच तो ज़री मैं क्लाइंट के साथ ही लंच करूँगा। पर मैंने इतनी मेहनत से बनाया था। बनाया था या बनवाया था? वो उसके करीब आता मुस्कुरा कर बोला। जो भी है, मेहनत तो की थी ना मैंने। तो इस मेहनत के बदले तुम मुझसे क्या चाहती हो? क्रेडिट कार्ड। पागल लगता हूँ पर हूँ नहीं। अब चलो घर। अजी, मैं वो अपना लैपटॉप उठाता बाहर की तरफ बढ़ा। चलो अब नीचे, ड्राइवर तुम्हें छोड़ आएगा। वो मुंह बनाती उसके पीछे बढ़ी तो वो आगे में टिक टिक से पता नहीं इतना करीब खड़ा कौन से राजो नियाज की गुफ्तगू करने में मसरूफ़ था।
इस मिस टिक टिक को तो अल्लाह पूछे। क्या ये भी इसके साथ जा रही? वो आहिस्ता आहिस्ता उनके करीब आकर खड़ी हुई। सर, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको मेल कर। वो बात करती करती रुकी, क्योंकि जरी बिल्कुल उसके करीब कान किए खड़ी थी। उसके देखते ही वो पीछे होती इधर उधर देखने लगी। जरताशा, अजलान ने उसे वॉर्न किया। अजलान, मुझे भी खाना खाना है। लंच तुम्हारे हाथ में है। मुझे आपके साथ क्लाइंट के साथ लंच करना है। अजलान का दिल कर रहा था किसी दीवार को सर दे मारे। वो ऑफिस आकर उसके सर पर सवार हो गई थी। सॉरी मैडम, पर ऐसे क्लाइंट इनकम्फर्टेबल फील करते हैं। पर मिस नाइला ठीक कह रही हैं, क्लाइंट्स की प्राइवेसी भी होती है। तो ये क्यों जा रही है साथ? उसने अपने दिल से अजलान के कान में ये बात की थी, लेकिन नाइला के कानों तक बखूबी पहुंच गई थी। अजलान ने तंग आकर उसका हाथ पकड़ा और उसे अपने साथ नीचे लाया। मिस टिक टिक उनके पीछे ही थी। चलो गाड़ी में बैठो अब। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलता ज़बरदस्ती उसे अंदर बिठा चुका था। आप गलत कर रहे हैं। वो क्यों जा रही है आपके साथ? जरी वो मेरी सेक्रेटरी है, वो हर मीटिंग में मेरे साथ होती है, उसका होना ज़रूरी है। मैं भी तो आपकी बीवी हूँ। ड्राइवर, मैडम को घर छोड़ कर आओ। मैं अपनी मामा के घर जा रही हूँ। अभी कल ही तुम उनसे नाराज़ होकर आई हो। आपको इससे क्या? आप जाए मिस टिक टिक के साथ। वो बेचारा ना ठीक से हंस सकता था कि वो जल रही है, ना रो सकता था कि उसकी मीटिंग लेट हो रही है। अल्लाह हाफिज़। सर, हम लेट हो रहे हैं। हाँ हाँ आ रहे हैं तुम्हारे सर, इनका अचार डाल लेना। ड्राइवर अलग उनकी लड़ाई पर मुस्कुराहट जब्त किए बैठा था। मेरी अम्मी के घर चलें आप। मेरे आने से पहले घर पर हो तुम। वो उसे ऑन करता जाकर अपनी गाड़ी में बैठा। उसके चेहरे से मुस्कुराहट जुदा नहीं हो रही थी, जिससे मिस टिक टिक को तो सख्त उलझन हो रही थी। मैडम में बहुत बचपना है। बच्ची है तो बचपना तो होगा ना। अजलान की एक बात और मिस टिक टिक का मुंह बंद हो गया था। जरी तुम क्यों, मैं नहीं आ सकती? वो जलती कुड़ती आकर सोफे पर बैठी। बेटियां रोज रोज मायके आती अच्छी थोड़ी लगती हैं। माएँ भी बेटियों के घर इतनी देर रहती अच्छी नहीं लगती नानू। नवेरा बेगम ने उसे घूरी से नवाजा कि जुबान कंट्रोल में रखे। क्या कह रही है ये? कुछ नहीं अम्मा, मैं चाय लेकर आती हूँ। लड़की क्यों आंखें सर पर रखी हुई है? नानू मैं बहुत गुस्से में हूँ। वजह भी बता दो। आपका लाडला है ना अजलान, किसी लड़की को लेकर गया है लंच करने। हैं? अम्मा उसकी सेक्रेटरी होगी। नानू ये हमेशा उन्हीं की साइड लेती हैं। मैं इतने प्यार से अपने हाथों से लंच लेकर गई और उन्होंने देखा भी नहीं। क्यों नहीं खाया? अम्मा मीटिंग होगी उसकी। अम्मी आप चुप करें। हाँ तो चाय बना। अब तू बता मुझे सारी बात, नानू राजदाराना लहजे में बोली। उसने पता नहीं उन्हें क्या क्या कहानियां सुनाई। अम्मा जी अब सर पकड़कर बैठी थी और नवेरा बेगम बस उनके आगे चाय के कप रखकर वापस किचन में बर्तन समेटने चली गई। सारी गलती तेरी है। एक थप्पड़ उसके सर पर रसीद हुआ। मेरी क्या गलती है? हालत देख तू अपनी।
नानू, ये देख, बालों को कैसे बांधा हुआ है तूने। कलाइयाँ देख अपनी, कितनी सोनी है। और हाथ, इन पर कभी मेहंदी लगाई है तुमने? ये देख, कितने दाने निकल आए हैं तेरे मुँह पर। नानू, कपड़े देख, कल भी तूने यही पहने थे। आपको मैंने ये सब इसलिए नहीं बताया कि आप मुझमें कीड़े निकालने बैठ जाएँ। लड़की तेरे भले की बात कर रही हूँ। ऐसी हालत में रहोगी तो वो दूसरी लड़कियों के साथ ही खाना खाएगा ना। मतलब तू चल मेरे साथ मेरे कमरे में। मैं हूर से मिल लूँ पहले। अभी तक सोई हुई है वो। अरे तू मेरे साथ चल, वो गई है अपने मायके। नवेरा, तू अजलान को फ़ोन कर, आज रात का खाना वो इधर ही खा कर जाए। बीवी बीवी बीवी, आ रही हूँ ईसा। वो बड़ा मीठा बोली, सास का लिहाज करते हुए। जल्दी आओ। जाओ बेटा, कोई काम होगा उसे। वो टीवी के आगे से उठती कमरे में आई। क्या मसला है, क्यों चीख रहे हो? अभी बाहर तो बड़ा मीठा बोल रही थी तुम। सर ना खाओ, काम बताओ। सोना नहीं है तुमने? मैं हूर के कमरे में सो जाऊँगी। क्या किस खुशी में? बस ऐसे ही। बीवी, सीधे तरीके से वापस अपने कमरे में आओ। क्यों? तुम्हें मेरी याद आ रही है? तुम्हारी याद क्यों आएगी? मुझे अपनी बहन की फ़िक्र है। जितनी तुम सोते वक्त टांगे मारती हो, अगर उसे लग गई तो हैदर मुझे कच्चा चबा जाएगा। दफ़ा हो जाओ तुम, सोने की तैयारी करो। हद है। हूर बाहर मेरा इंतज़ार कर रही है, हम मूवी देख रहे थे। शर्म नहीं आती इस हालत में मेरी बहन को फ़िल्में दिखा रही हो? तुम चाहती हो उसके यहाँ तुम्हारे जैसा कोई अदाकार ही पैदा हो। तुम्हारे से बड़ा कोई अदाकार है इस दुनिया में? मामा आप? ईसा आप कैसी बातें? आंटी वो वो वापस मुड़ी तो दरवाजे पर कोई भी नहीं था। कितने बड़े ड्रामेबाज हो तुम। शौहर किसका हूँ? मेरा। वो मुस्कुराती हुई बोली। बोलो भी अब क्यों बुला रहे थे? क्यों? अपनी बीवी को नहीं बुला सकता मैं? वो उसके गिर्द अपना हिसार कायम करता बोला। बड़ा प्यार आ रहा है। खैरियत, बीवी वापस अपने कमरे में आओ। जब तक हूर उधर है मैं, हूर उधर है तो क्या मैं घर से बाहर चला जाऊँ? रोशनी यार, हूर के आते ही वो उससे दूर हुई। चलो जी, छोड़ दो दो दिन शौहर की जान। वो अंदर आती बोली। क्यों छोड़े वो मेरी जान? वो वापस उसे अपने साथ लगाता बोला। वो मेरी दोस्त है, मेरे साथ रहेगी। शर्म नहीं आती एक शौहर को उसकी बीवी से दूर करते हुए? हर वक्त बीवी साथ ही होती है। मैं एक हफ़्ते के लिए ले रही हूँ बस। सारा दिन थोड़ा, सारा दिन थोड़ा होता है गीबतें करने के लिए। क्या शोर मचाया हुआ है? मामा देखे भाई को, रोशनी को बाहर नहीं आने दे रहे। मामा ये देखें आप। उसने अपना मोबाइल खोलकर मामा को दिखाया। और और रोशनी भी देखने के लिए आगे हुई। ये हैदर ने उसका टाइम टेबल बनाकर भेजा है और ये खाने का चार्ट, इसके मुताबिक तुम्हारा सोने का वक्त कब का हो चुका है। और उसने ख़ास हिदायत जारी की है कि मेरी बीवी को उसकी दो दोस्तों से दूर रखा जाए। रोशनी का मुँह पूरे का पूरा खुला था। मामा ये बस मुझे तंग करने के लिए कर रहे हैं।
बेटा ठीक ही तो कह रहा है, इस हालत में इतनी देर तक नहीं बैठना चाहिए। अभी वो आगे कुछ बोलती कि उसका फ़ोन बजा। चलो अब जाकर बात करो उससे, शाबाश जाओ। ईसा हम मूवी। बेटा अब भी रेस्ट करें, सुबह देख लीजिएगा। आंटी मैं होर होर के साथ मैं हूँ। हाँ बीवी, होर के साथ मामा है, तुम मेरे साथ रहो, शाबाश चलो। पागल, सादिया बेगम हंसती बाहर चली गई। शर्म तो नहीं आती तुम्हें? शर्म तुम्हें आनी चाहिए कि हूर की शादी हमारे साथ हुई थी और वो हमसे आगे है। क्या मतलब? हर बार हम क्या पीछे ही रह जाएंगे? बात समझ आने पर रोशनी ने इधर उधर हथियार ढूंढने के लिए नजरें दौड़ाई। देखो बीवी, तुम्हारी इसी जंग की वजह से अभी तक नूडल्स, रुक जाओ तुम। मैं तो कहता हूँ वो हैदर की नानी ठीक ही कह रही थी, हमें बाबा जी से तावीज़। ईसा, रोशनी ने कुशन उठा लिया था। अब ईसा आगे आगे था और वो उसके पीछे पीछे। मामा आप, तुम्हारी भूल है, अब मैं तुम्हारी बातों में नहीं आने वाली। ज़रूरत भी नहीं है आने की बेटा। एक बार फिर से सादिया बेगम की आवाज़ आई। अब तो उसका दिल कर रहा था कि किसी गहरे कुएं में छलांग लगा दे। आज का दिन ईसा का था, इसीलिए उसके दांत अंदर नहीं जा रहे थे। So listeners, this was the end of the Deewane Season 2 episode number 8. इंशाल्लाह जल्द मिलते हैं, इंशाल्लाह जल्द मिलते हैं एपिसोड नंबर 9 के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।